2021 क्या ज़बरदस्त ईयर रहा है यार, मतलब लिटरली बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा उतार चढ़ाव भरा ईयर रहा है। 2020 के जितना तो नहीं, क्योंकि 2020 में जब कोविड ने हिट किया था बड़ा दिक्कत दिया था, लेकिन 2021 में भी कोविड ने बहुत ज़्यादा दिक्कत दिया है। बट अपन आज पॉजिटिव चीज़ों की बात करेंगे एंड अपन ये भी देखेंगे कि भाई वर्स्ट एंड best smartphones कौन कौन से इस साल में रिलीज हुई, जिसको मैंने अपने चैनल पर कवर किया है। उन सारे smartphones में से बेस्ट कौन सा था, वर्स्ट कौन सा था, सारी बातें करने वाले हैं। एंड let's see क्या क्या होता है, क्या क्या हुआ है अपने चैनल पर। बहुत कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो पूरी वीडियो ध्यान से देखना। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is a tech buffet rewind of 2021। So let's begin. So basically last year हमने कुछ 47 smartphones के रिव्यू किया। अगर मैं स्टार्टिंग से बताऊं, Mi 10i, Samsung Galaxy S21 Ultra, Moto G31, Moto G51 and Infinix Note 11 and of course हमारा आईफोन 12 मिनी। इतने सारे फोन्स की अनबॉक्सिंग मैंने डाला था भाई अपने इस चैनल पर, लगभग 48 49 अनबॉक्सिंग सिर्फ और सिर्फ 2021 के अंदर की गई है। 49 फोन्स की अनबॉक्सिंग, जस्ट इमेजिन। सिर्फ smartphones की बात कर रहा हूँ, बाकी गैजेट्स ये सब अलग सोचो। और अगर मैं वीडियोस की बात करूँ तो भाई क्या तगड़ा मतलब अचीवमेंट देखो। Tech Buffet पे हम लोग ने टोटल वीडियो सिर्फ मेन चैनल पर, हाँ बाकी दूसरे चैनल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, Tech Buffet पे 336 वीडियोस बनाई है 2021 में। इसको मिला दूंगा 337 हो जाएगा। 9 लाइव स्ट्रीम्स करी हैं, सोचो 9 लाइव स्ट्रीम्स करी हैं। तो इसके अंदर टोटल मिला के अपने को पूरे साल में 28.9 मिलियन व्यूज आए हैं। That means 2.89 crore, almost 3 crore people have watched my video this year भाई। 3 करोड़, जस्ट इमेजिन, बाप रे बाप कितना बड़ा नंबर होता है, कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता। 1,34,000 लोग जुड़े हैं अपने चैनल पर, सब्सक्राइबर्स बेसिकली इस साल में। बाकी वॉच टाइम 1.6 मिलियन आवर्स का वॉच टाइम है, मतलब 16 लाख घंटे, 16 लाख घंटों तक के लोगों ने मेरी वीडियोस देखी है, विच इज इनसेन भाई साहब। सोचो ये Tech Buffet के स्टैट्स रहे। प्लस अपना जो टेक न्यूज वाला चैनल है टीटीएस टेक न्यूज, उसके ऊपर भी हमने अगस्त में हमने शिफ्ट किया है। उसके पहले अपन ये चैनल पर ही टेक न्यूज डालते थे, अगस्त में अपन ने शिफ्ट किया। उसके बाद शिफ्ट करने के बाद 53 वीडियोस अपन ने उस पर डाले हैं, 53 टेक न्यूज डाल चुके हैं बेसिकली। फिर शॉर्ट चैनल बनाया, शॉर्ट चैनल पर 73 वीडियोस डाल चुके हैं। टोटल 2021 में Tech Buffet की तरफ से आपको 471 वीडियोस देखने को मिली है। ये वीडियो को मिला दोगे तो 472 हो जाएगा। 472 इसका मतलब एक वीडियो से ज्यादा पर डे विदाउट ऑफ। तो मतलब पूरे साल में देखो कैसा हमारा काम हुआ है, एक दिन भी ऑफ नहीं है। 365 डेज होता है, हमने 472 वीडियोस बनाई है। सोचो क्या क्रेजी काम किया हमने। सो ये थे भाई हमारे मेन स्टैट्स। अब हम बात करते हैं best smartphones and worst smartphone. सबसे पहले हम worst smartphones की बात करेंगे जो खराब हैं, क्योंकि देखो हमेशा याद रखना पहले कड़वी चीज खाई जाती है, बाद में मीठी चीज खाई जाती है, क्योंकि एट द एंड मीठे चीज का स्वाद लेके बाहर जाना चाहिए, समझ रहे हो ना।
सो भाई ये रही पूरी लिस्ट जो मैंने बना के रखी है। तो सबसे पहले तो भाई सैमसंग का M forty two five G आया था। एक सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले के साथ में <laughs> मतलब क्या बुरी तरीके से फेल हुआ था, वो बहुत ही बेकार स्मार्टफ़ोन था। उसके बाद वन प्लस नॉर्ड सीई आया था, वो भी बहुत ही वाहियात मुझे लगा पर्सनली। ये सब फोन मैंने यूज़ किए हैं, जो नहीं यूज़ किया मैं वो भी बता दूँगा आप लोग को। तो one plus Nord C E five G जो था, अब ये फोन ना मतलब इसका एक्सपीरियंस मुझे अच्छा नहीं लगा, मतलब जो उसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस में बहुत बगी बहुत लगी था। बाकी बजट में जितने फाइव जी फोन थे बीस हज़ार के अंदर, सब फोन में कॉम्प्रोमाइजेस। अभी इधर पे मेरे ख्याल से budget five G phone I think so ये है Redmi Note 11T, ये भी काफी ज्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड फोन है, इसके अंदर भी आईपीएस डिस्प्ले है इंस्टेड ऑफ एमोलेड। बाकी और बताऊं तो Nord 2 इतना अच्छा फोन बनाया है वन प्लस नॉर्ड ने, लेकिन इतना एक्सप्लोड हुआ, इसके वजह से मैंने इसको वर्स्ट फोन के कैटेगरी में डाल दिया है। बाकी वन प्लस नाइन भाई पचास हजार रुपए का प्लास्टिक का फोन, वो भी दुनिया भर की हीटिंग के साथ में। One plus nine pro Hasselblad के साथ में मतलब फुल मर्ज वर्ज करके भाई इन लोग ने ऐसा फोन बनाया कि पूरा मूड खराब हो गया। मतलब इतना अच्छा फोन बन सकता था, लेकिन भाई इन लोग के फोन में इतना ज्यादा हीटिंग हो रहा था ना due to triple eight processor, तो ये भी इशू हो गया। प्लस कैमरा भी उतना खास नहीं था, लेकिन बाद में अपडेट होने के बाद वो हीटिंग इशू एंड कैमरा का जो इशू था वो सॉल्व हो गया। बट वो टाइम पे जब निकला था ना फोन तब उतना मजेदार नहीं था। बाकी नोकिया के फोन भाई एकदम वाहियात किस्म के फोन नोकिया बनाता था भाई लिटरली, मतलब कोई मतलब आप वैल्यू फॉर मनी उसमें रख ही नहीं सकते नोकिया के फोन में, ऐसे थे। ये सारे थे मेन मेन जो वर्स्ट स्मार्टफोन की कैटेगरी थी, मतलब ये तो बिल्कुल भी आपको अवॉइड ही करना चाहिए था, और अगर आपने लिया है तो भाई I am really sorry, ये लिस्ट में अगर आपका फोन है तो। बाकी बेस्ट ऑफ द बेस्ट की बात करते हैं, जो भाई एकदम दिल को छूने वाले फोन्स थे जिन्होंने भाई दिल जीत लिया। सबसे पहले सबसे टॉप पे आता है Redmi Note 10 Pro। Xiaomi ने मतलब क्या काम किया है, अभी मतलब ऑलमोस्ट 6-7 महीना होने आया, वो फोन अभी भी टॉप पे है और 20,000 के नीचे अभी भी वही फोन को मैं सबको रिकमेंड करता हूँ। बहुत ही ज्यादा तगड़ा फोन था, 120 हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले 20,000 के अंदर, मतलब Xiaomi ने एक्चुअली पूरा उसको फैला दिया था, मतलब ट्रेंड क्रिएट कर दिया था, बहुत बड़ी बात थी भाई वो टाइम पे। बाकी उसके बाद Realme X7 Max, what a phone यार, डायमेंसिटी 1200 के साथ में बहुत तगड़ा फोन बनाया, लेकिन प्राइस बहुत ही पथेटिक थी। लेकिन उसके बाद इन लोग ने प्राइस रखा ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज एंड वो टाइम पे तो क्रेजी चीज थी। फिर twenty one, twenty two thousand में जब ये आ गया था फोन, बहुत ही ज्यादा तगड़ा फोन था, फाइव जी फोन था, बहुत जबरदस्त, Realme X seven Max one of my favourite phone. उसके बाद अगर आपको गेमिंग की तरफ जाना था तो भाई पोको एक्स थ्री प्रो ने मचाया था, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी बीस हजार रुपए के अंदर, one twenty hertz I P S display, उसका टच सैम्पलिंग रेट वगैरह भी बहुत जबरदस्त था, तो ओवरऑल फोन बहुत तगड़ा था। उसके बाद Realme 8 पंद्रह हजार के आसपास एक आपको एमोलेड वाला फोन मिलता है एंड Redmi Note 10 भी वही कैटेगरी में था। ये सब बहुत सस्ते में बहुत तगड़े फोन थे। एंड अभी जो ये जी फिफ्टी वन आया है सस्ते में, मतलब बहुत ही ज्यादा सस्ते में एक अच्छा कंप्लीट फाइव जी फोन है ये वाला जी फिफ्टी वन। एंड सस्ते में ही ये जो फोन दोनों आए हैं, मतलब ये बारह हजार रुपए का, ये तेरह हजार रुपए का, दोनों के अंदर हमको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, विच इज क्रेजी भाई बारह तेरह हजार रुपए में। तो ये दोनों भी मैं बोलूंगा बहुत अच्छे फोन निकाले थे भाई इन्फिनिक्स ने एंड मोटोरोला ने। बाकी और बजट बढ़ाऊं तो भाई iQOO seven the best phone under thirty thousand, thirty thousand के आसपास one of the best phone था वो, बहुत ही ज्यादा तगड़ा फोन था, भले ही उन लोगों ने गेमिंग गेमिंग कर रहे थे, 870 के साथ में बहुत ही स्टेबल परफॉर्मेंस देता था एंड उसका कैमरा भी बहुत लाजवाब था। तो ओवरऑल बहुत तगड़ा फोन था। उसके बाद भाई रियलमी का जी टी नियो 2, ये भी बहुत अच्छा था, लेकिन इसका कैमरा उतना मजेदार नहीं लगा मेरे को, बाकी फोन तो बहुत जबरदस्त था। उसके बाद भाई, उसके बाद आई बारी सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी एफ ई फाइव जी की, जो पचास हजार में लॉन्च हुआ था एट सिक्सटी फाइव वेरिएंट के साथ में, लेकिन उसका प्राइस कम करके इन लोग ने थर्टी सिक्स थाउजेंड कर दिए थे। मैंने थर्टी सिक्स थाउजेंड में रिकमेंड भी किया था, अपने मामू को दिलाया था भाई, फोन बहुत जबरदस्त है वो भी। उसके बाद one plus nine pro and Vivo X seventy pro plus वगैरह कैमरे के लिए बहुत जबरदस्त फोन बनाए थे, लेकिन जो वीवो का फोन था उसका कैमरा बहुत ही ज्यादा टॉप नॉच था, भले मैंने उसको यूज नहीं किया, लेकिन वन प्लस नाइन प्रो तो मैंने यूज किया, उसका कैमरा बाद में बहुत अच्छा हो गया था अपडेट आने के बाद में, और जो हीटिंग इशू थी वो भी सॉल्व हो गई थी, तो इसके लिए मैंने इसको बेस्ट में भी डाल दिया है। बाकी उसके बाद भाई ये फोन, ये दोनों, ये है आईफोन 13 और ये है आईफोन 13 प्रो मैक्स। भाई लिटरल क्या अपग्रेड किया है एप्पल वालों ने, क्या तगड़ा अपग्रेड किया, स्पेशली बैटरी में, डिस्प्ले में, एंड जो स्पीकर सिस्टम है उसका आईफोन 13 का बहुत तगड़ा है। One of the best iPhone फिलहाल के लिए, और एकदम बेस्ट, मतलब एकदम टॉप ऑफ द टॉप बोलेंगे ना, एकदम best of the best iPhone अगर बात करूं तो वो ये है आईफोन 13 प्रो मैक्स। भले महंगा है, 2021 के अंदर सबसे महंगा स्मार्टफोन यही था, मतलब भाई मैंने एक लाख चालीस हजार रुपए डाल के ये फोन खरीदा था। उसके बाद ये one of the top phone है भाई, कैमरा सुपर्ब, हर चीज एकदम मतलब नेक्स्ट लेवल है, डिस्प्ले वन ट्वेंटी एच के एकदम क्रेजी। उसके बाद, उसके बाद आती है एस ट्वेंटी वन अल्ट्रा की बारी, भाई वो भी मैंने खरीदा था, वो भी एक लाख छह हजार रुपए में बेसिकली। क्या फोन था यार वो, इतना ब्यूटीफुल फोन था ना, लेकिन स्टार्टिंग में मेरे को थोड़ा सा इशू आया, मैंने सर्विस सेंटर में दिया, वो सही हो गया। उसके बाद तो मैंने सेल कर दिया था क्योंकि भाई अपने को और भी फोन्स खरीदना था, लेकिन वो क्या फोन था यार, बहुत जबरदस्त फोन था, बहुत ही मजेदार, आई रियली लाइक दैट. उसके बाद इंडिया में तो लॉन्च हुआ ही नहीं अपना पिक्सल 6 एंड पिक्सल 6 प्रो, लेकिन वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा ऑन पेपर एटलीस्ट, एंड जैसा मैंने रिव्यूअर लोग के वीडियोस देखे हैं उसके हिसाब से भाई बहुत तगड़े फोन से इंडिया में लॉन्च होना चाहिए था, बट क्या बोलूं नहीं हुआ। सो ये थे सारे बेस्ट स्मार्टफोन्स जो मैंने आपको बता दिया भाई, बेस्ट कौन से थे, वर्स्ट कौन से थे। सो एक सेगमेंट और मुझे इसमें डालना था भाई, मैंने सोचा अलग वीडियो क्या ही बनाऊं, सबसे ज्यादा फेवरेट टेक प्रोडक्ट्स कौन से रहे हैं 2021 में मेरे पर्सनली, क्योंकि भाई देखो स्मार्टफोन तो सब यूज करते हैं, लेकिन टेक प्रोडक्ट्स की बात करना भी इंपॉर्टेंट है। तो नॉन स्मार्टफोन प्रोडक्ट्स कौन कौन से थे, तो वो ये हैं। सबसे पहले तो मेरा ये M1 वाला मैक मिनी, भाई सुपर्ब चीज है, लिटरली बता रहा हूँ, 65,000 में इससे अच्छा, इससे ज्यादा पावरफुल कंप्यूटर कोई भी नहीं है। सीरियसली बता रहा हूँ, 60,000 के आसपास के प्राइस में इससे ज्यादा powerful machine and capable machine कोई भी नहीं है मार्केट में, पीरियड। ये बात मैं एकदम ओपनली कह सकता हूँ, स्पेशली वीडियो एडिटिंग के डिपार्टमेंट में भाई फोर के वीडियो एडिटिंग वगैरह एकदम हलवा है इसके लिए, मजा आ गया भाई। ये एक पहला। दूसरा ये मेरा अल्ट्रा वाइड वाला मॉनिटर, ये वाला नहीं, ये वाला मॉनिटर जो है अल्ट्रा वाइड वाला 29 इंच का मॉनिटर है एलजी का, सुपर्ब चीज है, मेरे को बहुत अच्छा लगा, लिटरली मुझे इससे प्यार हो गया भाई। एक बार आप अल्ट्रा वाइड पर स्विच कर दोगे ना तो फिर आप नॉर्मल मॉनिटर पर स्विच नहीं कर पाओगे। उसके बाद भाई एक इधर पे मेरी T7 SSD है, जैसे कि आप लोग ये देख रहे हो भाई, ये जो T7 SSD है इतनी फास्ट SSD है ना, मतलब इसकी जो स्पीड है वो 1000 मेगाबाइट्स पर सेकंड की स्पीड देता है, ये बहुत फास्ट है। तो मुझे ये पर्सनली बहुत मजा आता है क्योंकि मैं चाहे इसमें एडिट करूँ, चाहे मेरे मेन कंप्यूटर में एडिट करूँ, खाली उसमें डाल के प्रोजेक्ट वगैरह T7 में बनाता हूँ, और चाहे फिर वो कंप्यूटर में एडिट करूँ, ये कंप्यूटर में एडिट करूँ, खाली उठा के इधर उधर इधर उधर करना है, बहुत ईजी हो जाता है उससे काम, वो हो गया। उसके बाद one of my favourite tech product is this mechanical keyboard. भाई इस पे एक बार मेरा अब हाथ बैठ गया, अब मैं दूसरे कीबोर्ड पे जाता हूँ ना तो मेरे को एकदम मतलब ऐसा उल्टी <laughs> जैसा लगता है, मतलब ऐसा बोलना नहीं चाहिए लेकिन एकदम अजीब सा फील आता है भाई, बिल्कुल मजा नहीं आता, बहुत तगड़ा रहता है। एक बार मैकेनिकल यूज कर लो फिर आप पीछे नहीं जा पाओगे। बाकी उसके बाद अगर मैं ईयरफोन्स एंड नेक बैंड वगैरह की बात करूँ तो वायर्ड ईयरफोन्स तो ज्यादा अब मैं यूज ही नहीं कर पाता हूँ। वायरलेस में भाई नेक बैंड की बात करूँ and 99% ऑफ द टाइम मैं नेक बैंड यूज करता हूँ, वो मेरा फेवरेट नेक बैंड यही है। ये है Realme Buds Wireless 2 ANC वाला, बहुत तगड़ी चीज है, मैंने बहुत रिकमेंड किया है। तो ये मेरा फेवरेट गैजेट है। बाकी अगर टी डब्ल्यू एस की बात करूँ तो मेरे पास एयरपॉड प्रो वगैरह भी है, लेकिन फिर भी मैं जिम जाता हूँ तो मोस्टली मैं रियलमी का बड्स एयर 2 यूज करता हूँ भाई। बहुत तगड़े टी डब्ल्यू एस है, तीन हजार रुपए में आते हैं, बहुत प्यारे साउंड देते हैं, मजा आता है भाई वो भी यूज करने में, ए एन सी वगैरह भी है। बाकी बात करूँ ये घड़ी की, ये अमेजफिट की, भाई मेरे को अमेजफिट ने घड़ी भेजा था, बोला ठीक है कोई घड़ी होगी नॉर्मली, मैंने रिव्यू कर दिया, मेरे को अच्छा लगा थोड़ा सा। बाद में ना जब मैं धीरे धीरे यूज कर रहा हूँ भाई इससे मेरे को और भी प्यार होता जा रहा है। इसमें सबसे बड़ा फीचर क्या है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के टाइप का फीचर है। इसका जो डिस्प्ले है ना ट्रांस रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले है, बेसिकली बंद भी रहता है ना लेकिन ऊपर की कोई भी लाइट आती है ना उसके ऊपर रिफ्लेक्ट होकर डिस्प्ले दिखता है, ऐसा है, मतलब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले हमेशा रहता है इसके अंदर, विच इज वेरी गुड, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर। और दूसरा भाई तीस तीस दिन बैटरी चलती है, क्रेजी है, एक बार चार्ज करो तीस तीस दिन का फुर्सत है। तो ये इसके लिए मेरा ये फेवरेट प्रोडक्ट है। और उसके बाद भाई ये iPad Pro और ये Apple Pencil, ये दोनों का कॉम्बिनेशन मिलाएंगे तो मेरा फेवरेट बन जाता है। नहीं तो अगर खाली एक की बात करूँ तो ये भाई ग्यारह हजार रुपए का ये पेंसिल है और ये सेवेंटी टू थाउजेंड का आईपैड है, तो बहुत ज्यादा महंगा है, इसके लिए दिल पे लगता है। लेकिन जब दोनों को मिलाओ ना तो स्क्रिप्टिंग वगैरह करने में बहुत ईजी हो जाता है, बहुत सही रहता है, क्योंकि अभी ये बुक में लिखो कभी वो बुक में लिखो, सब कुछ एक में रहता ना, तो एक मतलब एक अच्छा सा इकोसिस्टम बन जाता है, क्योंकि वो नोट्स वगैरह जो है ये मैं हर अपने आईफोन में अपने लैपटॉप में हर जगह एक्सेस कर सकता हूँ, तो ये सब फायदा हो जाता है। सो ये सारे मेरे फेवरेट टेक गैजेट्स थे 2021 के। एंड अगर आपको कुछ भी बाय करना हो तो मैं डेफिनेटली अपने फेवरेट टेक गैजेट्स की लिस्ट जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप लोग डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। सो या बाकी जो साल था 2021 बहुत ही ज्यादा उतार और चढ़ाव भरा रहा है। तो भाई अभी जो भी था जैसा भी था बहुत अच्छा था, यही मैं बोलूंगा। एंड गुजर गया भाई, अब नया साल आ रहा है, कुछ नया करो। आप लोगों का क्या न्यू ईयर का रेजोल्यूशन है ये भी मेरे को बताओ। एंड हमने बहुत कुछ बहुत अच्छी अच्छी चीजें अचीव करी हैं, बहुत सारे ब्रांड लोग के साथ में, बड़े बड़े ब्रांड लोग के साथ में हमने काम किया है, जो कि मेरे लिए मतलब पर्सनली मैंने कभी सोचा नहीं था कि भाई इतने लेवल पे पहुंच जाएंगे अपन, एक 3 लाख सब्सक्राइबर वाला चैनल बन जाएगा अपना, अपन I N D money, Paytm, Airtel और ये सब बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ में अपन काम कर पाएंगे। मतलब कितनी बड़ी बात है भाई, अपन ने कभी इतना इमेजिन भी नहीं किया था। तो ये मतलब मेरे लिए तो पर्सनली काफी बड़ी बात है कि भाई इतने बड़े बड़े ब्रांड्स के साथ में अपन काम कर रहे हैं। सो काफी अच्छा लगा भाई, 2021 बहुत अच्छा था। बट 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 अब आती है बारी 2022 की। भाई फोड़ना है, लिटरली बता रहा हूँ, फोड़ना है, बहुत तगड़ी तरीके से आग लगाना है 2022 में। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए और तो क्या है यार, और अपन मचाएंगे। देखो अपना कैसा है ना, देखो पैसे को लेके मेरा माइंडसेट कैसा है ना, अगर मैं बहुत अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट किसी को देता हूं तो उसके बदले में मेरे को पैसे मिलेंगे, सिंपल सी बात है। पैसा is the by product of the service which I give, simple मेरा फंडा है। तो मैं ये सोचता हूँ कि भाई मैं जितना अच्छा कंटेंट बना सकूं बनाऊं, बाकी पैसा तो आएगा यार, डेफिनेटली आएगा, पैसे का टेंशन नहीं है। सो ये है। बाकी लेट्स सी भाई 2022 में क्या होता है। बहुत तगड़े कंटेंट आने वाले हैं, बहुत तगड़ा अपग्रेड आने वाला है। I am thinking to change the studio, ये मैं फर्स्ट टाइम बता रहा हूँ, अभी तक के मैंने ऑफिशियली कहीं नहीं बताया है, तो हो सकता है कि अपना एक नया स्टूडियो भी मिले, कैमरा, माइक्रोफोन, सारी चीजें चेंज होने वाली है एंड कंटेंट का रिफाइनमेंट वगैरह भी बहुत ज्यादा इंप्रूव होने वाला है। बहुत सारी चीजें इंप्रूव होने वाली है गाइज। और आपको क्या लगता है और मुझे क्या इंप्रूव करना चाहिए, सारी चीजें मेरे को डेफिनेटली बता देना। एंड या अपना न्यू ईयर का रेजोल्यूशन भी डेफिनेटली बताना। हम लोग साथ में मिलकर अपना न्यू ईयर का रेजोल्यूशन पूरा करेंगे भाई, ये अपन आधे में छोड़ने वालों में से नहीं है। स्पेशली अपनी Tech Buffet की जनता तो वो ऐसे लोगों में से नहीं आती कि जो आधा अपना रेजोल्यूशन बना के फिर बीच में से छोड़ देवे। सो बस इतना ही बोलना था मुझे। एंड uh, सबसे इंपॉर्टेंट भाई, हैप्पी न्यू ईयर। बहुत तगड़ा साल जाए आप लोगों का, बस मेरी यही दुआएं हैं आप लोगों के लिए। बाकी इतना ही बोलना था मुझे इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। And thank you so much for watching this video guys, bye.